हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? तो आशा करता हूं आपकी पढ़ाई बहुत ही अच्छी चल रही होगी। तो दोस्तों ये लेसन पे खास फोकस करिएगा बिकॉज इसमें मैंने अब तक पढ़ाए हुए कुछ जो की कंसेप्ट्स हैं ecology के वो भी डिफाइन किए हैं, उनको एक टेबुलर रूप में डिफ्रेंशिएट करने की कोशिश करी है ताकि आपको सब में डिफरेंस समझ में आ जाए, ठीक है। और जो बायोम्स हैं ये अपने आप में बहुत ही बोरिंग टॉपिक है, काफ़ी स्टूडेंट्स मेरे से पूछ चुके हैं, तो इसको मैंने काफ़ी आसान तरीके से बहुत ही पॉइंट वाइज कवर करने की कोशिश की है और केवल 10 मिनट में आपको ये पूरा समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो सबसे पहले बायोम्स होते क्या हैं, तो देखिए दोस्तों अब दोबारा डिफाइन करते हैं कि बायोम जो है ऐसी कम्युनिटी है प्लांट्स और एनिमल्स की जिनमें कॉमन करेक्टरिस्टिक हैं उस एनवायरनमेंट में जहाँ पे वो रहते हैं, और ये बहुत ज़्यादा कॉन्टिनेंट्स में पाई जाती है, एक रेंज ऑफ कॉन्टिनेंट्स में होती है, ठीक है, पूरे कॉन्टिनेंट में नहीं, कॉन्टिनेंट सारे सारे कॉन्टिनेंट्स के कुछ कुछ हिस्से में जो एक लैटिट्यूड के दायरे में आ रहे हैं, ठीक है ना। तो बायोम एक बड़ी टर्म तो हो ही गई क्योंकि बायोम सिर्फ एक हैबिटाट नहीं है, बायोम में कई तरह के हैबिटाट आ जाते हैं। अब हम आते हैं अगली टर्म पे, बायोटा। बायोटा क्या है? बायोटा है एक ज्योग्राफिकल रीजन है, ठीक है, मान लो एक बायोम है फॉर एग्जाम्पल, उसमें टोटल ऑर्गेनिज्म कितने हैं, ठीक है, किस तरह के हैं, कितने हैं, ठीक है, उसको बोलेंगे बायोटा। और सारे बायोटा को, सारे अर्थ के सारे बायोटा को कंबाइन कर देंगे तो उसको बोलेंगे biosphere. लेकिन biosphere को समझना इतना भी आसान नहीं है। biosphere बायोटा का सम भी है, और biosphere अगर इकोसिस्टम्स का सम बोलें तो वो भी बायोटा है, बिकॉज अल्टीमेटली ecosystem में है क्या, ऑर्गेनिज्म ही तो है। और बायोटा क्या है? बायोटा है sum of organism of a geographical area और a time period, mainly about the geographical area. तो sum of ecosystem is also equal to sum of biota, है ना, समझ रहे हो ना आप बात को। तो ये सम ऑफ ecosystem भी है biosphere. अब इसका मतलब क्या, bio means living organism, sphere means एक जोन, पृथ्वी को देख के स्फीयर बोल दिया है इसको। तो zone of life on earth को हम बोलते हैं biosphere. इसका एक सिनोनियम भी है, पर्यायवाची भी है, इसको हम बोलते हैं इकोस्फीयर। समझा की बात। अब हम इसको दोबारा डिफाइन करते हैं। हमने बता दिया ना कि सारे biosphere, सारे इकोस्फीयर, सारे ecosystem का सम जो है वो biosphere है। अब दोबारा डिफाइन करते हैं कि ये एक ऐसा इकोलॉजिकल सिस्टम है, ग्लोबल इकोलॉजिकल सिस्टम, जिसमें सारे लिविंग बीइंग्स और उनका एनवायरनमेंट और अदर लिविंग बीइंग्स से इंटरेक्शन, और, और जो एनवायरनमेंट है उसमें लिथोस्फीयर भी आएगा, जियोस्फीयर भी आएगा, हाइड्रोस्फीयर भी आएगा, एटमॉस्फेयर भी आएगा। इन सबसे जो इंटरेक्शन सारे लिविंग ऑर्गेनिज्म का हो रहा है उसको हम बोलते हैं biosphere. तो बेसिकली जहां कहीं भी लिविंग ऑर्गेनिज्म है पृथ्वी पे, जहां कहीं भी, ठीक है, इनफैक्ट कुछ साइंटिस्ट ने तो ये तक बोला है कि अगर पृथ्वी के बाहर भी कोई लिविंग ऑर्गेनिज्म है वो भी biosphere में आएगा, ठीक है। तो अभी हम यही डेफिनेशन समझते हैं कि जहां भी life है वो रीजन biosphere में आएगा, क्योंकि life है तो वो इंटरेक्शन भी कर रही होगी ना किसी ना किसी से। तो ये सब चीज़ें है biosphere. समझ में आया फिर आपको, मतलब बायोम्स का, biosphere का, बायोटा का। दोबारा डिफाइन करते हैं, घबराइए मत, यहाँ पे डिफाइन करते हैं। तो ecosystem क्या था?
ecosystem का आपको याद है मैंने एक एग्जाम्पल बताया था कि पानी की बूंद भी एक ecosystem है और पृथ्वी भी एक ecosystem है, समझ में आ गया ना। तो देखो यहाँ पे biosphere को बोला है ग्लोबल ecosystem, बोला है ना, बोला है, तो वो वाली बात मेरी सही थी। तो कई, कई बच्चों ने मेरे को बोला कि सर ऐसा आपने ये क्या बोल दिया, मतलब ऐसा नहीं है। Ecosystem can be as small as a drop of water and as big as planet earth, ठीक है। It's all about the scale in which you are thinking, जिस, जिस पैमाने पे आप नाप रहे हो, है ना। तो ecosystem क्या था, interaction of living organism with its environment, जो कि बायोटिक भी हो सकता है that is living, और एबायोटिक भी हो सकता है जै-, जै-, जैसे कि नॉन लिविंग, जै-, जैसे कि एयर हो गया, वाटर हो गया, है ना। और इस चीज़ की स्टडी को बोलते हैं ecology. तो ये डिफरेंस समझ में आ गया। बायोम बता दी मैंने, very large area with plants and animals which show similar characteristic, जो लगभग एक जैसी कैरेक्टरिस्टिक शो करते हैं, वो बायोम हो गया। Biota collection of living organism over a area और टाइम पीरियड, वो हमारा बायोटा हो गया। सारे बायोटा, सारे ecosystem का जो सम हो गया वो हो गया बायो, biosphere, जिसको बोलेंगे world wide sum of all ecosystem, जैसे कि प्लेनेट अर्थ। आप पढ़ते हैं टुंड्रा के बारे में। टुंड्रा ऑब्वियसली बहुत ठंडा होता है, तो जो हमारे आइस पोल हैं, बिल्कुल नॉर्थ पोल है, उसे जस्ट बिल्कुल सटा हुआ ही है ये टुंड्रा रीजन, ठीक है। तो ये नॉर्दर्न मोस्ट रीजन है, कंप्लीटली आइस बाउंड, ठीक है, पूरा आइस शीट है यहाँ पे, है ना। और इसमें कोई ट्रीज नहीं है, कोई श्रब्स नहीं है, श्रब्स हैं, सॉरी श्रब्स हैं, बहुत कम है सदर्न पार्ट में नीचे की तरफ, ठीक है। एंड ग्राउंड फ्लोरा में है लाइकेन, मॉसेस और सेजेस। एनिमल्स हमारे reindeer, Arctic fox, polar bear, snowy owl, lemming, Arctic hare, hare means खरगोश, एंड टार्मिगन, ये हमारे कॉमन एनिमल्स हैं। रेप्टाइल्स और एम्फीबियंस हैं ही नहीं, लगभग एब्सेंट हैं। अब आते हैं टैगा पे, जो टुंड्रा से थोड़ा नीचे है। वो ये पूरा नॉर्दर्न यूरोप में कवर्ड है, एशिया में भी है, ये रहा एशिया में, और अमेरिका में भी है, ठीक है। टेम्परेचर मॉडरेट है as compare to tundra, India के कंपेरिजन में नहीं, टुंड्रा के कंपेरिजन में थोड़ा सा कम है, ठीक है। और यहाँ पे पाए जाते हैं बोरियल फॉरेस्ट, ये भी इंपॉर्टेंट टर्म है, बोरियल फॉरेस्ट, ठीक है। यहाँ पे कोनीफेरस एवरग्रीन फॉरेस्ट मिलते हैं, जिसमें स्प्रूस, पाइन, फर्स होते हैं, ठीक है। और एनिमल्स के नाम पे यहाँ पे स्मॉल सीड ईटिंग बर्ड्स हैं, हॉक्स हैं, फर बियरिंग कार्निवोर्स हैं, लिटिल मिंक हैं, एल्क्स हैं, पूमा है, साइबेरियन टाइगर, वॉल्वेरिन, वुल्व्स, ये कुछ फौना है यहाँ पे। Fauna means animal, flora means plant. तो अब आते हैं टेम्परेट डेसिडियस फॉरेस्ट में, ये रहे टेम्परेट जो मार्क्ड हैं, spread over central and southern Europe, eastern North America, ये रहा eastern North America, western China, ठीक है, Japan and New Zealand. Moderate average temperature होता है, एबंडेंट रेनफॉल, रेनफॉल होती है, ठीक है। और यहाँ पे जो फौना है that is animals है, तो जो भी कॉमन वर्टिब्रेट और, और इनवर्टिब्रेट होते हैं तो वो इसमें पाए जाते हैं। और फ्लोरा यहाँ पे गलती है थोड़ी सी, flora, flora means plants, plants में होंगे beech, oak, maple and cherry, ये इसके एग्जाम्पल हैं प्लांट्स के, टेम्परेट डेसिडियस फॉरेस्ट, ये रीजन इंपॉर्टेंट है, ठीक है।
टेम्परेट ग्रासलैंड बहुत इंपॉर्टेंट है, ये स्प्रेड ओवर नॉर्थ अमेरिका, इन यहाँ पे इनको प्रेरी बोलते हैं, यूक्रेन में इनको स्टेपीज बोलते हैं, यूक्रेन यहाँ कहीं पे है, और पार्ट्स ऑफ सेंट्रल एशिया में भी ये डिस्ट्रीब्यूटेड है ये, ठीक है। टेम्परेट कंडीशन है, लो रेनफॉल थोड़ी सी रहती है, और वेजिटेशन में ग्रास है, तभी इनको ग्रासलैंड बोला है। और फौना एनिमल्स यहाँ पे large herbivores animal like bison, antelope, cattle, rodents and prairie dog, ठीक है। सो ये था टेम्परेट ग्रासलैंड के बारे में। अब हम आते हैं, आते हैं सवाना के बारे में। ये भी ग्रासलैंड है, तो अफ्रीका में पाए जाते हैं। Distinct wet and dry season, fauna flora में ग-, गलती हुई, फ्लोरा में ग्रास और कुछ ट्रीज आते हैं और थॉर्नी श्रब होते हैं। थोड़ी सी यहाँ पे गर्मी ज़्यादा रहती है तो थोड़ा सा बारिश यहाँ पे थोड़ी सी कम होती है, सीजन आते हैं वेट एंड ड्राई के, तो इसलिए यहाँ पे थॉर्नी श्रब भी पाए जाते हैं। फौना में giraffe, antelope, elephants, rhinos, lion, cheetah and hyena, ठीक है। national ज्योग्राफिक को याद कर लो, जो भी वहाँ दिखाते हैं वो सब सवाना में होता है, सारी शूटिंग वो अफ्रीका में ही होती है, ठीक है। डेजर्ट में आते हैं, डेजर्ट मतलब रेगिस्तान। रेगिस्तान का एक अच्छा क्वेश्चन ये भी है जो UPSC में पूछा, पूछा जा चुका है कि वेस्टर्न साइड में ही रेगिस्तान मोस्टली क्यों पाए जाते हैं। देखो ऑस्ट्रेलिया यहाँ भी वेस्टर्न है, ये नॉर्दर्न वेस्टर्न है, नॉर्दर्न भी है, वेस्टर्न भी, ये भी वेस्टर्न है, इंडिया में भी वेस्टर्न में है, तो ऐसा क्यों होता है, ठीक है। ये आपको बताना है कमेंट सेक्शन में कि why, uh, deserts are found in the western part, most desert are found in the western part of continent, ठीक है। तो यहाँ पे तो रेनफॉल होती नहीं है, पता ही है आपको, कैक्टस मिलता है यहाँ पे तो। तो इसके दो, दो, दो टाइप होते हैं, हॉट या कोल्ड। कोल्ड में आपका गोबी आ जाएगा, हॉट में हमारा, हमारा जो राजस्थान है वो आ जाएगा, हमारा जो ये सहारा है, सहारा डेजर्ट जो है अफ्रीका में वो आ जाएगा, ठीक है। फ्लोरा में कैक्टस बताया और सेज बुश, और फौना में कैमल्स और कुछ रेप्टाइल्स होते हैं, कुछ बर्ड्स भी होती हैं।